Hare Krishna. Biff bang उफ आउच। मानव शरीर के अंदर सारे अंग एक दूसरे से लड़ाई कर रहे थे। आंख, नाक, जीभ, दांत, हाथ और पैर आपस में इसलिए झगड़ रहे थे कि कौन इन सब में श्रेष्ठ है। मैं सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हूँ, आंखों ने घोषणा की, क्योंकि मैं ही हूँ जो भोजन को सब सबसे पहले देखती हूँ। कितनी मूर्ख है, नाक इतराई। तुम्हारे भोजन को देखने से पहले मैं भोजन को सूंघ लेती हूँ, इसलिए मैं सबसे श्रेष्ठ हूँ। तुम्हारे भोजन को देखने और सूंघने का क्या महत्व? हम हैं जो भोजन को चबाते हैं और उसी से इस शरीर को स्वास्थ्य और शक्ति प्राप्त होती है, इसलिए हम सबसे महान हैं। दांतों ने अपना तर्क दिया था। तुम सबसे महान हो? तुम तो भोजन को सिर्फ चबा सकते हो। तुम्हारे द्वारा भेजे गए भोजन को मैं अस्वीकार कर सकती हूँ। मैं ही हूँ जो तुम्हारे कार्य का निरीक्षण करती हूँ, इसलिए मैं सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हूँ। जीभ चिल्लाई। लगता है तुम सभी हमारे कार्य को भूल चुके हो। अरे हम ही हैं जो भोजन को उठाकर मुंह तक पहुंचाते हैं। हमारे बिना तो तुम सब भूखे मर जाओगे। हाथों ने अपनी तारीफ की थी। अरे अरे अरे, हम ही हैं जो तुम सबको उस स्थान पर ले जाते हैं जहां भोजन रखा होता है। हमारे बिना तुम सब किसी काम के नहीं। पैरों ने अपना मत दिया था। इस प्रकार वे सभी अंग आपस में लड़ते झगड़ते रहे, वाद विवाद करते रहे। अंत में वे एक निष्कर्ष पर पहुंचे। उन्होंने कहा कि हम सभी महत्वपूर्ण हैं, हम सभी मेहनत करते हैं, कुछ ना कुछ कार्य करते हैं, परंतु केवल ये पेट ही ऐसा है जो आलसी और निकम्मा है, ये कुछ नहीं करता। ये हमारे द्वारा की गई मेहनत के फलों का आनंद उठाता है। हाँ हाँ, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ये पेट एकदम निकम्मा और आलसी है। चलो हम सभी अपना काम छोड़कर हड़ताल पर चले जाते हैं। ऐसा कहकर वे सभी अपना कार्य छोड़कर हड़ताल पर चले गए। आंखों ने भोजन को देखना, नाक ने उसे सूंघना, दांतों ने चबाना, जीभ ने उसका स्वाद लेना बंद कर दिया। हाथ और पैरों ने भी अपने अपने कार्य करने बंद कर दिए। वे सभी मिलकर पेट को एक अच्छा सबक सिखाना चाहते थे।
परंतु पेट धैर्यपूर्वक बैठा रहा, कुछ नहीं किया। वह कुछ कर भी नहीं सकता था। धीरे धीरे कुछ दिनों के बाद आंखों की देखने की शक्ति कमज़ोर हो गई, नाक की सूंघने की शक्ति, दांत की चबाने की और जीभ की स्वाद लेने की शक्ति भी बहुत कमज़ोर हो गई। हाथ और पैर तो इतने कमज़ोर हो गए कि उन्होंने कांपना शुरू कर दिया। वे सभी इतने कमज़ोर और बीमार हो गए कि उन्होंने जल्द ही एक आपातकालीन बैठक बुलाई और उस बैठक में सर्वसम्मति से सबने ये निर्णय लिया कि हम सब अपने पुराने वाले कार्य पर फिर से वापस चले जाते हैं। हम सभी अपना कार्य अच्छी तरह करेंगे। जब हम सब मिलकर भोजन को पेट तक पहुंचाते हैं तो यह पेट उस भोजन को पचाता है, हजम करता है और उसी से हम सबको शक्ति और ऊर्जा मिलती है। हम सब सुखी और संतुष्ट रहते हैं। यद्यपि पेट का कार्य दिखाई नहीं देता, परंतु वह अत्यंत महत्वपूर्ण है, इसको नकारा नहीं जा सकता। हाँ हाँ, यह सही है, यह सही है, सभी ने एक मत दिया। ऐसा कहकर वे सभी फिर से अपने पहले वाले काम पर वापस चले गए। उन सभी ने अपना कार्य करना शुरू कर दिया, जिससे वे दोबारा पहले की तरह शक्तिशाली, ऊर्जावान और संतुष्ट हो गए और उसके बाद वे कभी भी हड़ताल पर नहीं गए। तो बच्चों, हमारी इस कहानी में हमने देखा कि वे सभी अंग, उन सभी को कार्य करने की शक्ति, ऊर्जा और पोषण पेट से ही प्राप्त होता था। पेट ही उनकी शक्ति का स्रोत था। इसी प्रकार हम भी सौभाग्यवश उस परमपिता, उस भगवान के अंश हैं, अंग हैं। और यदि हम भी भगवान की सेवा नियमित रूप से करेंगे तो हम भी आनंदित व संतुष्ट रहेंगे। श्री चैतन्य महाप्रभु ने कहा है कि यदि हम सब अपनी अपनी उपाधियां, जैसे मैं hindu हूँ, मैं मुसलमान हूँ, मैं स्त्री हूँ, मैं पुरुष हूँ, मैं गोरा हूँ, मैं काला हूँ, मैं अमीर गरीब, ये सब उपाधियाँ हैं जिनमें हम सब फंसे हुए हैं, घिरे हुए हैं। जिस प्रकार वे सभी अंग अपने को श्रेष्ठ साबित करने की उपाधियों में फंसे हुए थे, घिरे हुए थे, परंतु जब उन सब ने अपनी उन उपाधियों को छोड़कर पेट की सेवा करना शुरू की तो वे फिर से शक्तिशाली और संतुष्ट हो गए। उसी प्रकार यदि हम भी अपनी इन सभी उपाधियों को छोड़कर भगवान की सेवा करते हैं तो हम भी एक सुखी, संतुष्ट और आनंदित जीवन जीने की राह पर चलेंगे और इसी को भक्ति कहते हैं। धन्यवाद। hare krishna.